हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? Very good evening to all my dear students. तो आज कार्बोनिल कंपाउंड का रिएक्शंस में आज लेक्चर नंबर थ्री है। चलिए आगे बढ़ते हैं और स्टडी करते हैं। तो आज का लेक्चर हमारा डेडिकेटेड होगा ketones एंड aldehyde के ऊपर ही डेडिकेटेड होगा। तो इसी तरह हम कीटोन aldehyde पर भी ले रहे हैं, इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट रिएक्शंस है सबको कवर करेंगे, फिर कार्बोक्सिलिक एसिड उठाएँगे, फिर एसिड हैलाइड उठाएँगे, इसी तरह चलता रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आज इस कीटोन aldehyde के रिएक्शंस में आज बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन उठा रहे हैं, उसका नाम है Aldol condensation reaction. आपने अक्सर देखा होगा, तो वहां लिख आप पढ़ते होंगे Aldol condensation reaction. आपको Aldol condensation reactions पर ले जाने से पहले आपको Aldol addition पढ़ाएंगे और आपको एकदम सीक्वेंस में स्टेप वाइज लेके चलेंगे और आपको सारी बातें समझाएंगे और फिर पहुंचाएंगे कि Aldol condensation किसको कहते हैं। चलिए गाइस, कॉपी कलम लेके बैठ जाइए और मेरे साथ पढ़िए आज Aldol condensation. इसमें क्या कहता है कि aldehyde का दो मॉलिक्यूल ले लो या कीटोन का दो मॉलिक्यूल ले लो और उसको बेस या एसिड कैटलाइज के प्रेजेंस में उसको रिएक्शंस कराओ, तो क्या होगा, इसमें एक कार्बोनिल कंपाउंड आपका न्यूक्लियोफाइल की तरफ बिहेव करेगा, दूसरा कार्बोनिल कंपाउंड इलेक्ट्रोफाइल की तरफ बिहेव करेगा और जो बनेगा प्रोडक्ट वह होगा बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन या aldehyde प्रोडक्ट बन जाएगा। ये तो स्टेटमेंट में दिया था, आई समझ में कोई दिक्कत नहीं। अब हम आपको समझाते हैं कैसे ये हो रहा है। होता क्या है कि अगर हम यहां पर आपको हम aldehyde ही ले लेते हैं, ठीक है, aldehyde ले लेते हैं और दूसरी जगह पर कीटोन ले लेते हैं और दोनों केस आपको सिखाते हैं। आपको केस में यह सिखाएंगे कि एक मॉलिक्यूल हमने कहा न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव कर रहा है, दूसरा इलेक्ट्रोफाइल की तरह। होता कैसे है शॉर्ट में समझो, आगे इस पर पूरी मैकेनिज्म समझाऊंगा, ठीक। चलो, आपको पता है कि Aldol condensation भी अल्फा कार्बन पर होता है। ये एक aldehyde है, इसका अल्फा कार्बन ये होगा, ये कीटोन है, इसका अल्फा कार्बन ये होगा। ये मैं बता चुका हूं कैसे पहचानते हैं अल्फा कार्बन को, प्रीवियस लेक्चर में बता चुका हूं, ठीक। अब क्या होगा, इस अल्फा कार्बन है जो aldehyde में हो या कीटोन में है, यहां पे एक हाइड्रोजन है, तो इस हाइड्रोजन को अगर बेस, बेस डालोगे, बेस जब इस हाइड्रोजन को ट्रैप कर लेगा, निकाल लेगा, तो ये जो कार्बन है, ये कार्बन पर एक अनायन चार्ज आता है, नेगेटिव चार्ज आता है। इस कारण से ये कार्बन आपका न्यूक्लियोफाइल की तरफ बिहेव कर गया। आई समझ में कैसे बिहेव किया न्यूक्लियोफाइल की तरफ, कि और बेस जो है इस aldehyde का H plus निकाल ले तो इस पर जाएगा कार्बन आयन बन जाएगा, ये न्यूक्लियोफाइल की तरफ बिहेव कर जाएगा। ठीक, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं कीटोन कैसे बिहेव करेगा न्यूक्लियोफाइल की तरफ।
यहां भी एक बेस डालो, क्योंकि ऑलरेडी मैं आपको प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा चुका हूं acid base catalyse of alpha hydrogen of ketones and aldehyde. अब ये बेस क्या करेगा, फिर से इस कीटोन के अल्फा कार्बन का हाइड्रोजन चुरा लेगा, इस बॉन्ड को खोलेगा कार्बन की तरफ, यहां बन जाएगा नेगेटिव चार्ज, मींस ये अगेन आपका न्यूक्लियोफाइल की तरफ बिहेव कर गया। आई बात समझ में, कोई दिक्कत तो किसी के नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं, क्योंकि ये तो न्यूक्लियोफाइल बन गया और आपके पास इसी का दूसरा मॉलिक्यूल भी है यहाँ रखा हुआ, दूसरा मॉलिक्यूल भी यहाँ पर रखा हुआ है। तो जब ये aldehyde, जब ये न्यूक्लियोफाइल बन ही गया, ये मॉलिक्यूल रखा हुआ है, इसका ये कार्बोनिल ग्रुप है सीओ, इस पर डेल्टा प्लस होता है, इस पर डेल्टा माइनस होता है, तो क्या होगा, ये अनायन इस कार्बन पर अटैक कर देगा, यानी ये बन गया इलेक्ट्रोफाइल, ये बन गया न्यूक्लियोफाइल। आई बात समझ में ये कैसे एक बना न्यूक्लियोफाइल, एक बना आपका इलेक्ट्रोफाइल, क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़ते हैं। उसी प्रकार कीटोन का, इसी कीटोन का दूसरा और मॉलिक्यूल ले ले, तो चूंकि एक मॉलिक्यूल तो बन गया न्यूक्लियोफाइल की तरफ बिहेव कर लिया, ये न्यूक्लियो, ये न्यूक्लियोफाइल करेगा, फटाक से आएगा और दूसरे कीटोन वाले ग्रुप के कार्बोनिल सेंटर पर अटैक कर देगा, यानी ये आपका इलेक्ट्रोफाइल की तरफ बिहेव कर गया और ये आपका न्यूक्लियोफाइल की तरफ बिहेव कर गया। This is the process of aldol addition reaction. यानी दो aldehyde ले लो या दो कीटोन ले लो, उसको एसिड या बेस के, मैंने बेस ही दिखाया, कल एसिड भी दिखाऊंगा थोड़ा देर बाद, एसिड या बेस के प्रेजेंस में डालो, दोनों आपस में एडिशन हो जाता है। आप पता है क्या बनेगा एडिशन होने के बाद में? एडिशन होने के बाद में बनता है बीटा हाइड्रोक्सी aldehyde बनता है बेटा, ठीक है। अब देखो समझाता हूं हमने बीटा क्यों कहा, जरा ध्यान से समझना, सब लोग स्क्रीन पर ध्यान दो और प्रोडक्ट पर देखो। ये आपका पीला कलर से हाईलाइटेड किया गया है, ये आपका aldehyde है। आपको पता है कि aldehyde का एडजेसेंट कार्बन क्या होता है, अल्फा पोजीशन होता है, तो ये अल्फा हो गया। और ये कार्बन अल्फा अपने दूसरे कार्बन से अटैच किया है, ये कार्बन दूसरे aldehyde मॉलिक्यूल का है, तो ये हो गया बीटा। इस बीटा पर हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, इस नाम पर गया बीटा हाइड्रोक्सी aldehyde हो गया। उसी प्रकार कीटोन में देख लो, यहां तक क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़ते हैं और कीटोन की बात करोगे तो कीटोन के, के जो एडिशन कार्बन है ये अल्फा कार्बन हो गया, क्योंकि इस अल्फा कार्बन ने दूसरे कीटोन के कार्बोनिल सेंटर पर अटैक किया तो ये बन गया बीटा। इस बीटा पे एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप है तो क्या बना, ये बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन प्रोडक्ट बन गया। यही कीटोन प्रोडक्ट है, यही रिएक्शन होता है, Aldol addition होता है। अभी हम पहुंचे नहीं Aldol condensation पर, पहुंचेंगे बेटा। अभी मैंने आपको यही सिखाया कि Aldol addition होता क्या है, ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। आई बात समझ में कि जो दो aldehyde को अटैक कराया, एक ही प्रकार का मॉलिक्यूल था, दो कीटोन को जोड़ दिया तो क्या बना, beta hydroxy aldehyde in case of aldehyde, beta hydroxy ketone in case of ketone. This is called aldol addition product. Clear है, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसका मैकेनिज्म समझ लो, मैकेनिज्म ये हुआ कैसे, घटना घटा कैसे। चलो तो सबसे पहले हम लेंगे बेस कैटलाइज मैकेनिज्म का लेंगे, aldehyde का भी लेंगे और कीटोन का लेंगे, यानी बेस यहाँ हेल्प करेगा न्यूक्लियोफाइल को जनरेट करने में, और जब न्यूक्लियोफाइल जनरेट हो जाएगा इलेक्ट्रोफाइल तो है ही अटैक कर लेगा। जरा ध्यान से देखो स्क्रीन पर, ये बेस है, this is, this is aldehyde, और this, this is a type of base catalyse reaction. क्या करेगा, इस aldehyde का एडजेसेंट कार्बन ये है, ये हो गया अल्फा कार्बन, इस पर दो हाइड्रोजन है तो एक हाइड्रोजन बाहर निकालो, इसको बेस ट्रैप करेगा, अब बॉन्ड इस कार्बन की तरफ खोल देगा, तो ये कार्बन बन गया क्या, अनायन बन गया, यानी इस पर निगेटिव चला गया तो ये न्यूक्लियोफाइल की तरफ बिहेव करेगा बेटा। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ते हैं। अब ये न्यूक्लियोफाइल करेगा क्या, अपने एक दूसरा जो पार्टनर है aldehyde का, इसके कार्बोनिल सेंटर पर अटैक करेगा और इस सीओ बॉन्ड को खोल देगा, ऑक्सीजन की तरफ खोलेगा, क्योंकि ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ठीक। तो ये आ गया ऑक्सीजन माइनस, ये कार्बन से अटैच हो गया, इस पर डाल दो पानी, यहाँ का H plus को ये नेगेटिव चार्ज ट्रैप कर लेगा, अब बन गया ये कंपाउंड। फिर से बताता हूं कि ये aldehyde का एडिशन कार्बन है, ये अल्फा हो गया, ये अल्फा कार्बन जिस कार्बन पर अटैक किया था कार्बन पर वह बीटा बन गया। अब बीटा पर एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप है तो क्या बन गया, ए बीटा हाइड्रोक्सी aldehyde, क्योंकि aldehyde मॉलिक्यूल से चला था। क्लियर हो गया, कोई दिक्कत हो तो लिख कर रखना, डाउट से हम क्लियर कर देंगे, बल्कि मैं यहाँ पूरी कोशिश करूंगा कि एक डाउट आपका क्रिएट नहीं होगा, इतना तो मैं कॉन्फिडेंस से कह रहा हूं। चलो आगे बढ़ते हैं, कीटोन को देखते हैं। कीटोन ये है, कीटोन का एडिशन कार्बन ये अल्फा, ये भी अल्फा, यहाँ पर तीन तीन हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन बाहर निकाल लो, बेस क्या करेगा, H plus को ट्रैप करेगा, ये बॉन्ड खुलेगा कार्बन की तरफ, बन गया निगेटिव चार्ज, तो ये निगेटिव चार्ज हो गया, अनायन बन गया, यानी ये आपका न्यूक्लियोफाइल की तरफ बिहेव करेगा। अब ये न्यूक्लियोफाइल करेगा क्या, अपने काउंटर पार्ट कीटोन मॉलिक्यूल के कार्बोनिल सेंटर पर अटैक करेगा, बॉन्ड को ऑक्सीजन की तरफ खोल देगा, तो आपका ये प्रोडक्ट बन गया, क्योंकि यहाँ निगेटिव चार्ज आ गया। अब ये निगेटिव चार्ज करेगा क्या, वाटर से H plus चुरा लेगा, अब बन गया OH। ये हाइड्रोक्सिल ग्रुप इस बीटा कार्बन पर है, ये कार्बन चूंकि इस पर अटैक किया था इस कार्बोनिल कार्बन पर, तो ये कार्बन बन गया अल्फा, इसलिए ये बन गया बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन, क्योंकि ये कीटोन मॉलिक्यूल्स है। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ते हैं। आपको ऑलरेडी मैं बता चुका हूं, लेक्चर वन या लेक्चर टू में बताया था aldehyde कीटोन का रिएक्टिविटी न्यूक्लियोफाइल की तरफ, यही तो काम चल रहा है, इसलिए आपको बताया था कि कीटोन लेस ससेप्टेबल होता है न्यूक्लियोफाइल की तरफ, इसलिए aldehyde ज्यादा इजीली अटैक होता है न्यूक्लियोफाइल से, इसलिए aldehyde मोस्ट प्रोबेबली जब भी जाएगा aldol addition reaction में तो जो बनेगा प्रोडक्ट वो प्रोडक्ट सबसे ज्यादा बनेगा। तो याद रखना, कोई पूछेगा तो बोलना कि aldehyde सबसे अच्छा अल्डोल में जाता है, क्योंकि उसकी रिएक्टिविटी न्यूक्लियोफाइल की तरफ ज्यादा है। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ते हैं। अब हम लेंगे एसिड कैटलाइज reaction. चलिए, ये है एसिड कैटलाइज aldol addition का मैकेनिज्म। मैंने एक रैंडमली उठाया है एथेनॉल, this is ethanol उठाया है, ठीक है। ये था एच थ्री ओ प्लस है, इसका H plus को इस ऑक्सीजन पर लोन पेयर है, आपको पता है, इस कार्बोनिल ऑक्सीजन पर लोन पेयर पता है, ये H plus trap किया, इस पर H आ गया, इस ऑक्सीजन में प्लस आ गया, क्योंकि ऑक्सीजन सिर्फ दो बॉन्ड बना सकता है, इसलिए इस ऑक्सीजन में प्लस चार्ज आया। अब क्या होगा, अभी भी यहाँ बेस, अब ये बेस करेगा क्या, इस aldehyde का, इस aldehyde, ये जो aldehyde है, इस aldehyde का अल्फा कार्बन ये है, इसके अल्फा कार्बन से इस हाइड्रोजन को ये बेस चुरा लेगा, इस बॉन्ड को क्या करेगा, इस कार्बन की तरफ खोलेगा और ये बॉन्ड ऐसे खोल देगा। तो ये एक प्रकार का पूरा का पूरा ये क्या है, कॉन्जुगेटेड बॉन्ड खोल रही है। एच निकला, ये बॉन्ड यहाँ नेगेटिव चार्ज ही बनता, अब ये नेगेटिव चार्ज है, इस पाई बॉन्ड के साथ रेजोनेंस करेगा तो ये नेगेटिव चार्ज खुलेगा ऐसे, इस बॉन्ड को निकाल देगा, तो ये आपका रेजोनेंस हो गया, तो ये स्ट्रक्चर बन गया। This is enol structure. कैसे, तो ये अल्कीन का पार्ट है, ये अल्कोहल का पार्ट है। अब फिर बेस आएगा, इस अल्कोहल से H plus चुराएगा तो ये बॉन्ड यहाँ आ जाएगा नेगेटिव चार्ज। अब ये नेगेटिव क्या करेगा, इससे रेजोनेंस करेगा। कैसे, ये नेगेटिव इधर बॉन्ड खुलेगा, इसका बॉन्ड नेगेटिव यहाँ खुलेगा, यहाँ नेगेटिव चार्ज आएगा। अब ये नेगेटिव चार्ज करेगा क्या, ये नेगेटिव चार्ज क्या करेगा, अपने काउंटर पार्ट अल्कोहल के इस कार्बोनिक कार्बन पर अटैक कर देगा, उसका बॉन्ड खुलेगा ऑक्सीजन की तरफ। यहां तक क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। दिक्कत हो डाउट में लिख कर रखना, बता देंगे, दिक्कत आने नहीं देंगे, टेंशन मत लेना। अब इससे आगे बढ़ा तो इस पर आ गया माइनस चार्ज, ये मॉलिक्यूल ऐसे बन गया। इस पर हमने करा फिर से एसिड हाइड्रोलिसिस किया तो H plus उठेगा, यहाँ जाके बैठ जाएगा H plus, तो बैठ गया। चूंकि ये हाइड्रोक्सिल ग्रुप है बीटा कार्बन पर, ये अल्फा कार्बन है, क्योंकि अल्फा कार्बन से ही H plus निकाल करके इसको अटैक करा था कार्बोनिल कार्बन पर, तो क्या बन गया, बीटा हाइड्रोक्सी aldehyde बन गया। तो ये आपका एसिड कैटलाइज Aldol addition का मैकेनिज्म है। क्या ये बात समझ में आई? कोई दिक्कत तो नहीं है। अभी तक मैंने आपको सिर्फ इस Aldol addition product बताया है। अब मैं आगे बताऊंगा कि Aldol condensation क्या होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और अब देखिए, अब आया पॉइंट पर कि Aldol condensation किसको कहेंगे। तो कहता क्या है कि जब Aldol addition reaction से जो प्रोडक्ट बना था उस प्रोडक्ट से, उस प्रोडक्ट को डिहाइड्रेट करो, यानी वहां से पानी बाहर निकाल लो, तो जो प्रोडक्ट बनेगा वह बनेगा Aldol condensation product. और उस प्रोडक्ट का नाम है alpha beta unsaturated carbonyl compound. कैसे हुआ, जरा रिएक्शंस में देखो, राइट साइड में दिया हुआ है। हमने वही किया, बेस लिया और ये बीटा हाइड्रोक्सी aldehyde बना दिया। अब क्या होगा जरा ध्यान से देखना। इस अल्फा पर अभी भी एक हाइड्रोजन है, तो इस हाइड्रोजन को पकड़ो, और इस बीटा पर अभी भी एक हाइड्रोक्सी ग्रुप है, इस OH को पकड़ो। OH और H को पकड़ोगे तो यहां से आप पानी निकाल सकते हो। इसे हीट करोगे तब निकलेगा, हीट करोगे तो यहां से पानी निकाल दिया, और इस अल्फा कार्बन और बीटा कार्बन के बीच में हमने डबल बॉन्ड बना दिया, ये बन गया डबल बॉन्ड। ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। This is called alpha beta unsaturated aldehyde. This is alpha, this is beta, and this product is known as Aldol condensation product. एक बात और बताऊं, मुझे एक बात बताओ सभी लोग, यहां भी तो हाइड्रोजन था, तो ये हाइड्रोजन ये OH क्यों नहीं निकला, यहां डबल बॉन्ड क्यों नहीं आया? अगर यहां आता डबल बॉन्ड तो ये डबल बॉन्ड इस कार्बोनिल कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, इससे रेजोनेंस नहीं करता, क्योंकि यहां जो बना double bond, CC double bond जो बना, ये कार्बन, ये जो सीसी डबल बॉन्ड है अल्फा बीटा के बीच में, ये डबल बॉन्ड इस aldehyde के जो सीओ के बीच में डबल बॉन्ड है इससे रेजोनेंस कर रहा है, ठीक है। तो रेजोनेंस की वजह से ये कंपाउंड ज्यादा स्टेबल होगा, यहाँ जो आएगा डबल बॉन्ड वो ज्यादा स्टेबल नहीं होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना। मैंने अभी तक अल्कोहल नहीं पढ़ाया, पढ़ा दूंगा बाद में। तो एक चीज यहां से, यहां से आपको क्या मिला कंक्लूजन, यहां से हमने वही चीज यहाँ कीटोन में भी है, सेम चीज कीटोन में है। यहां से एक बहुत बड़ा कंक्लूजन ये निकला कि जब भी डिहाइड्रेशन होगा और डिहाइड्रेशन होने से एक कॉन्जुगेशन जैसा कोई सिस्टम बन रहा है, कॉन्जुगेशन जैसा सिस्टम बन रहा है, तो वह रिएक्शन काफी फास्टली होगा, ठीक है। और एक बात और ध्यान रखना, जब भी एक्सेस कंजुगेशन होगा वहां पर पानी स्वतः बाहर आ जाएगा, वहां पर हीट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्या यह बात समझ में आया? कोई दिक्कत है तो हमें बताओ। क्या सबको ये बात समझ में आया? कोई दिक्कत है बताओ। अब देखो वह मैंने मॉलिक्यूल ले भी लिया, अब ये this molecule is known as acetophenone, this is acetophenone. अगर एसिटोफिनोन का दो मॉलिक्यूल ले लोगे तो ये बना है आपका अल्फा, ये बना है बीटा अनसैचुरेटेड, अल्फा बीटा बना है, this is beta hydroxy compound है। अब देखो अगर ये, ये OH है, ये H है, इस OH H के बाहर निकलने से क्या बनेगा, वाटर बनेगा, क्योंकि दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन है, यहां आ जाएगा डबल बॉन्ड। ये डबल बॉन्ड भाई साहब देखो क्या हाल है डबल बॉन्ड का, ये डबल बॉन्ड इस बेंजीन के साथ भयंकर तरीके से क्या करेगा, रेजोनेंस करेगा। ये डबल बॉन्ड इधर भी इस कीटोन के साथ भयंकर तरीके से रेजोनेंस करेगा, यानी इस मॉलिक्यूल में क्या है आपका एक्सेस कॉन्जुगेशन है। और जब भी एक्सेस कॉन्जुगेशन होगा प्रोडक्ट काफी ज्यादा स्टेबल होगा। और यहां देखा आपने, no heat is required, heat की जरूरत नहीं पड़ी, स्वतः पानी बाहर आ जाएगा। हुई बात क्लियर? कोई दिक्कत हो डाउट सेशन में लेना आना, वहां जरूर बताएंगे। मैं आशा करता हूं किसी बच्चे को डाउट नहीं रहा होगा, बहुत अच्छे से क्लियरली समझाया हर बात को। क्लियर है बेटा? सारे कंडीशन लिया, इससे बाहर कंडीशन उठेगा ही नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। अब जो एक कंडीशन उठता है जो पेपर में इस बार, इस बार नीट 2020 के पेपर में आया था, नीट 2020 के पेपर में क्वेश्चन पूछा था, नीट 2020 में क्वेश्चन बनवाएंगे कि मिक्स्ड अल्डोल या क्रॉस्ड Aldol reaction क्या होता है। समझो बात को, इसमें है कि आपको कार्बोनिल कंपाउंड ही देंगे, लेकिन दो डिफरेंट टाइप्स का कार्बोनिल कंपाउंड है, दोनों में कार्बन चेन बिल्कुल डिफरेंट है। कहने का मतलब यह है कि अगर मैंने आपको दो कार्बन के ले लिया aldehyde, तो मैं एक और aldehyde लूंगा जो यहाँ पर तीन कार्बन का aldehyde है, इसमें क्या हुआ, क्रॉस अल्डोल है। अगर मैं तीन कार्बन का कीटोन ले लिया तो हो सकता है मैं यहाँ पर चार कार्बन का कीटोन ले लूं, तो क्या होगा, this is again cross aldi cross aldol reaction. या ऐसा हो कि मैं अगर दो कार्बन का aldehyde ले लिया और यहाँ तीन कार्बन का कीटोन ले लिया, तो कीटोन ले लिया और aldehyde ले लिया, बिल्कुल डिफरेंट कार्बोनिल कंपाउंड है। तो इस, इस, इस प्रकार के कंपाउंड के बीच में हमेशा क्रॉस अल्डोल reaction चलता है। और जब भी क्रॉस अल्डोल reaction होगा तो एक चीज याद रखना, आपके पास चार प्रकार का प्रोडक्ट बनेगा। कौन कौन सा पॉसिबल फोर प्रोडक्ट, कौन कौन सा पॉसिबल चार प्रोडक्ट होगा, मैं यहाँ पे चारों प्रोडक्ट को दिखाया हूँ और समझाता हूँ अभी, ठीक है। तो क्या यहाँ तक सारे बात समझ में आया? कोई दिक्कत है किसी को? किसी को भी डाउट होगा लिख के रखना, इसके जस्ट दस मिनट के बाद डाउट सेशन लेंगे, वहां जरूर आइएगा। खैर यहाँ ध्यान दो, स्क्रीन पर एक डाउट रहने नहीं देंगे, ठीक है। चलो देखते हैं। मैंने यहाँ एक ले लिया तीन कार्बन का, ये क्या है, तीन कार्बन का आपका aldehyde है, जो कि आपका इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव कर, जब जब ध्यान से सुनना, ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव कर रहा है। और यहाँ मैंने लिया दो कार्बन का, क्या लिया, aldehyde, जो न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव कर रहा है। तो क्या हुआ, अभी ये न्यूक्लियोफाइल था, ये इलेक्ट्रोफाइल था, तो बन गया बीटा हाइड्रोक्सी कंपाउंड बन गया। ठीक, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। अब इसका सेकंड चांस लेते हैं। सेकंड में क्या किया, इस दो कार्बन के aldehyde को मैंने यहां पर इलेक्ट्रोफाइल बना दिया, और यहां जो तीन कार्बन का जो aldehyde था, जो आपका इलेक्ट्रोफाइल बना था, इस तीन कार्बन के aldehyde को मैंने क्या किया, न्यूक्लियोफाइल बना दिया। तो आपका ये बन गया प्रोडक्ट, जो कि बीटा हाइड्रोक्सी aldehyde हो गया। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, बात समझ में आ रही है, आगे बढ़ते हैं। अब मैंने ये दो, ये तो दो प्रोडक्ट बन गया। तीसरा ये संभव है, तीसरा संभव, तीसरा ये संभव है कि यहां भी दो कार्बन का aldehyde है, यहां भी दो कार्बन का aldehyde, यानी सेल्फ कंडेंसेशन है, यानी ये दो कार्बन का कंपाउंड आपस में ही कंडेंसेशन कर गया, तो इससे बन गया तीसरा कंपाउंड। चूंकि हमने तीन कार्बन का भी aldehyde दिया था, तो एक और आ गया तीन कार्बन का aldehyde, तो ये तीन कार्बन का aldehyde भी सेल्फ कंडेंस कर गया, तो ये बन गया एक और कंपाउंड। यानी ये प्रोपानल था, आपस में कर गया रिएक्ट, एथेनॉल आपस में कर गया रिएक्ट। यहां पर क्या था, एथेनॉल और प्रोपानल आया और एथेनॉल और प्रोपानल आया। क्लियर हुआ तो बताओ, कोई दिक्कत है तो बताओ, और कोई डाउट होगा लिख के रखना, डाउट उसमें बता देंगे। ये तो बात समझ में आ ही गया होगा कि एथेनॉल और प्रोपानल लिया था, एक बार एथेनॉल न्यूक्लियोफाइल, प्रोपानल इलेक्ट्रोफाइल, यहां पर प्रोपानल जो था ये न्यूक्लियोफाइल, एथेनॉल इलेक्ट्रोफाइल। यहां पर कहा कि एथेनॉल आपस में रिएक्ट कर गया, प्रोपानल आपस में रिएक्ट कर गया। This is called cross aldol condensation reactions. और इस प्रकार के reaction में याद रखना, हमेशा क्रॉस प्रोडक्ट ही ज्यादा स्टेबल प्रोडक्ट होता है। ठीक है, चलिए हम आगे बढ़ते हैं, चीजों को और अच्छे से समझते हैं। अब ये रहा एक मैंने केस लिया, बड़ा अलग सा केस है कि यहां भी क्रॉस अल्डोल हो रहा है, लेकिन यहां कंडीशन देखो, हमने ले लिया benzaldehyde, this is बेंजल्डिहाइड। इसमें अच्छे ध्यान दे रहे हो, इस बेंजल्डिहाइड में no alpha hydrogen, alpha hydrogen है ही नहीं, तो क्या होगा यार, ये कंपाउंड सेल्फ कंडेंसेशन नहीं करेगा। ये कंपाउंड इस पर डिपेंड किया, ये है वन टू थ्री फोर, ये ब्यूटानल है, तो ये ब्यूटानल को ही मजबूरी में क्या करना पड़ेगा, आपको न्यूक्लियोफाइल बन के इस पर अटैक करना पड़ेगा और ये कंपाउंड बनेगा, this is aldol addition reaction. और यहां हमने हिट किया तो ये बन गया aldol condensation reaction. अब तक तो आप समझ गए होंगे कि aldol condensation प्रोडक्ट और aldol addition प्रोडक्ट में क्या डिफरेंस होता है, समझ में आ गया होगा। ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, डाउट होगा लिख कर रखना, बताएंगे डाउट सेशन में। अरे ऐसा भी तो हो सकता है भैया कि अल्डोल करने से रिंग बन जाए, दिस is ring structure बन जाए। इसमें क्या होता है, हमने एक बड़ा सा कंपाउंड ले लिया, एक ही कंपाउंड के अंदर, एक ही कंपाउंड के अंदर दो कीटोन मॉलिक्यूल ले लिया और दोनों कीटोन मॉलिक्यूल आपस में एक दूसरे करीब आ गया। करीब से क्या हुआ कि ये सी एच थ्री आपका न्यूक्लियोफाइल में कन्वर्ट हो जाएगा और ये ऑक्सीजन आपका इलेक्ट्रोफाइल में कन्वर्ट हो जाएगा और इस तरीके से ये एक साइक्लिक रिंग बना के शुरू हो जाएगा। यहाँ जैसे माइनस करोगे ये माइनस इस पर अटैक कर देगा, तो क्या होगा, एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये छह कार्बन का रिंग बन गया, ओएच बन गया। इसको हिट करो, इधर हिटिंग करोगे लाओगे डबल बॉन्ड, क्योंकि ये रेजोनेंस कर रहा है। ये हो गया aldol साइक्लाइजेशन reaction हो गया। तो इस प्रकार का कंपाउंड आता है कि एक ही बड़ा सा लीनियर चेन मॉलिक्यूल हो, यहाँ पर कीटोन हो और मान लो यहाँ aldehyde हो, तो क्या होगा, यहाँ बना न्यूक्लियोफाइल, इसको अटैक कर देना। इससे क्या होगा, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन चार पाँच छः सात, तो ये सात कार्बन का रिंग बन गया। तो याद रखना, अगर तीन या तीन से ज्यादा रिंग बन रहा है इंट्रामोलिकुलर साइक्लाइजेशन से, तो बना लेना, वह प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबल होता है। ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं aldol साइक्लाइजेशन में, सबको क्लियर हो गया। चलिए, तो डाउट में लिख रखना, डाउट उसमें बता दें अगर डाउट होगा तो। अब ये रहा previous questions, previous year paper का क्वेश्चंस है, इसमें मैंने कुछ नीट बीस बीस के क्वेश्चन मिले हैं, इसको चलो बनाओ। सारे बच्चों को मैं समय देता हूं एक मिनट का, इस क्वेश्चन को जल्दी से उतारो क्योंकि सारा क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे डाउट सेशन में। उतारो सबको जल्दी से, क्वेश्चन वन को उतार लो। अरे फटाफट लिख लो ना। बेंजल्डिहाइड और एसिटोफिनोन के बीच में हम रिएक्शंस करवा रहे हैं डाइल्यूट एनओएच के बीच में, तो उसमें किस टाइप का रिएक्शन होगा, क्रॉस कैनिजारो होगा, क्रॉस अल्डोल होगा या अल्डोल होगा या सिर्फ कैनिजारो होगा। लिख लेना, आसान तो है बना लेना प्रोडक्ट। चलो आगे बढ़ते हैं। This is second question.
सेकंड क्वेश्चन में क्या है कि यहाँ पर बेंजल्डिहाइड लिया और एक्सेस अमाउंट में एसीटोन ले लिया और दोनों को रिएक्शंस कराया, तो ये चार प्रकार का प्रोडक्ट बनाया है। इसमें से कौन सा प्रोडक्ट बनेगा सही सही उसमें टिक लगाना है। कॉपी कलम खोल के बैठिएगा, उसमें दोनों लिख लो और खुद से बनाओ प्रोडक्ट। और वीडियो, वीडियो जब खत्म हो जाएगा तो बाद में वीडियो दोबारा से देख करके यहाँ पॉज करके भी आप बना सकते हो अपने प्रोडक्ट को, आंसर निकाल लेना। और 10 मिनट के बाद पहुंच जाएंगे डाउट सेशन में, वहां जरूर आना सारे बच्चे। और जो बच्चा मिस कर देगा लेक्चर को वो क्या करना है, रिकॉर्डिंग देख लेना, और बाद में डाउट सेशन का भी रिकॉर्डिंग देख लेना ताकि मजा आ जाए। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड को बनाओ और बता दे ये third number question practice question है, उर्ज रिएक्शन बहुत पहले पढ़ा चुका हूं। ये क्वेश्चन आपके नीट 2020 में आ चुका है, बनाओ इसको। नीट 2020 का सवाल है, इसमें कौन सा रिएक्शन, कौन सा प्रोडक्ट या कौन सा अल्केन उर्ज रिएक्शन के द्वारा गुड अमाउंट में नहीं बनेगा। ये तो क्वेश्चन देखते ही बना दो, कोई बड़ी चीज है नहीं। अब तक तो क्वेश्चन आपने उतार भी लिया होगा बेटे, ठीक है आगे बढ़ते हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर 4, ये आपका नीट 2018 का पेपर में आया था। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ट्राई करना सारे बच्चे इसको, लिख लो फटाफट से, ट्राई करना। यहाँ क्वेश्चन ही बदल दिया है, यहाँ आपको फॉर्मूला दे दिया है और इस फॉर्मूला को यूज करके आपको प्रोडक्ट, प्रोडक्ट को प्रेडिक्ट करना है। बना तो सही, नहीं बनेगा तो हमको, आपको हम ट्रिक सिखाएंगे कि कैसे इस टाइप के प्रोडक्ट, कैसे इस टाइप के रिएक्शंस को जल्दी बना पाओगे, ट्रिक सिखाऊंगा आपको, ठीक है। बनाइए इसको, जल्दी से बनाओ भाई, बैकग्राउंड नॉइज इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है। आशा करता हूँ क्वेश्चन उतार लिया हुआ, उतार कर खुद से बनाओ, फिर आके अपना अपना आंसर बना कर रखना, फिर जब सोल्यूशन देंगे तो आंसर वहां पर चेक कर लेना। चलो आगे बढ़ते हैं। यह रहा क्वेश्चन नंबर 5। ये क्वेश्चन अगेन बता दूं, बहुत इंतजार करते हो तुम लोग, नीट 2018 का पेपर में सवाल आ चुका है। नीट 2018 का पेपर में सवाल आ चुका है। स्टेटमेंट बाय सवाल है कि एनिलीन पर नाइट्रेशन कराना है स्ट्रॉन्ग एसिड के प्रेजेंस में, इसमें मेटा नाइट्रो एनिलीन बनता है, ऐसा क्यों होता है यही बताना है। You have to give a suitable reason. ये सारे इस टाइप के क्वेश्चन मैं क्लास में बनवा चुका हूं, बनाओ इसको।
आशा करता हूं क्वेश्चंस को बना लिए होंगे, ऑप्शंस देख लिए होंगे, और जिसका कंसेप्ट क्लियर होगा ना क्वेश्चन देखते ही बना दोगे। चलो आगे बढ़ते हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर सिक्स, और ये क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन आपका नीट 2018 में क्वेश्चन पूछा है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा है। ये, ये इसका तो मैंने पूरी की पूरी मैकेनिज्म डिटेल में समझाया हूँ। जिस बच्चा को इस रिएक्शन का मैकेनिज्म याद होगा ना, वो तो क्वेश्चन देखते ही टिक मारेगा। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को लॉजिकली पढ़ो, समझो, उसके प्रोडक्ट को रटने की कोशिश मत करो, और इतना प्रैक्टिस करो क्वेश्चन को ना कि सवाल सामने आते ही धड़ाक से आंसर लगा दो। क्योंकि रटोगे कितना रटोगे भाई, फिजिकल में पूरी की पूरी फॉर्मूला है, सारा फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। उसी तरह इनऑर्गेनिक में भी कहीं कहीं फॉर्मूला उसको याद करना पड़ेगा। इनऑर्गेनिक में पचास तरीके का एक्सेप्शन है, उसको याद करना पड़ेगा। तो ऑर्गेनिक थोड़ा लॉजिकल साइंस है, कंसेप्ट को पकड़ो, सवाल प्रैक्टिस करो, क्वेश्चन बन जाएगा। ठीक है, चलो ये लेक्चर यहीं समाप्त होता है। डाउट से हमें जरूर मिलना दस मिनट के बाद। और आपको अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक करना, नए बच्चे सब्सक्राइब कर लेना, चैनल, चैनल पर का घंटी बजा देना ताकि सारा जो वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और सारे बच्चों को भी फैलाना अगर अच्छा लगा हो, ताकि और भी बच्चे इन वीडियो से बेनिफिट उठा सके। ठीक है बच्चे, चलिए गुड बाय, फिर मिलते हैं दस मिनट के बाद। Bye bye, take care.